नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। अभी एक दो दिन थोड़ा सा बिजी था, जिसके नाम से, जिसके कारण से मैं वीडियो नहीं बना पाया, तो उसके लिए सॉरी। लेकिन आप देखते हैं आज की स्टोरी बहुत ही अच्छी है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, थोड़ा एग्जाम वगैरह चल रहा है, तो जो जो मेरे पास अच्छी स्टोरी है और बहुत सारे इसमें नए वर्ड्स आपको मिलेंगे, बहुत यूनिक टाइप की स्टोरीज़ है, वो आपके सामने मैं लेकर आ रहा हूँ, जिसे आप लोग बहुत पसंद भी कर रहे हैं। हर एक स्टोरी को अच्छे से आप देख रहे हैं, कमेंट्स भी अच्छे आ रहे हैं, तो वैसी स्टोरी आज की है। बहुत सारे इसमें नए वर्ड आपको सीखने को मिलेंगे, ग्रामर तो हमेशा की तरह सीखने को मिलते ही है। आज की स्टोरी का टाइटल है book knowledge versus practical knowledge, है ना। वर्सेस, वर्सेस है ना तो विरुद्ध, खिलाफ, जैसे हम बनाम, है ना, जैसे हम, जैसे मान लीजिए क्रिकेट का ही बात कर ले, जैसे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, तो इंडिया बनाम ऑस्ट्रेलिया ऐसे होता है ना, भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया, वही है वर्सेस यानी विरुद्ध। तो बुक नॉलेज यानी किताबी ज्ञान, वर्सेस यानी खिलाफ या विरुद्ध, प्रैक्टिकल नॉलेज, प्रैक्टिकल नॉलेज यानी तो व्यावहारिक ज्ञान, व्यावहारिक ज्ञान मतलब जो हम, अ, प्रैक्टिकल लाइफ में हम जो जीते हैं, प्रैक्टिकली जो हम समझते हैं, है ना, उस, उसके प्रैक्टिकल नॉलेज बोलते हैं। बुक, बुक नॉलेज यानी किताबी ज्ञान, जो केवल हम पढ़े हैं, बस वो बुक नॉलेज हो गया। चलिए देखते हैं भाई दोनों में क्या अंतर है और स्टोरी में क्या समझाया गया है। Four learned man lived in a village. Four यानी चार, लर्न, लर्न यानी होता है शिक्षित, पढ़े लिखे, विद्वान, उसे लर्न कहते हैं, विद्वान बोल देंगे, ठीक है। चार विद्वान, मैन यानी व्यक्ति, एक से ज्यादा आदमी हो तो मैन, एक आदमी हो तो एम एन मैन करते हैं। लिव्ड रहते थे, इन अ विलेज एक गांव में, एक गांव में चार, चार विद्वान व्यक्ति रहते थे। तो लिव का सेकंड हम lived. They were all Brahmins, they यानी वे, वर यानी थे, ऑल यानी सभी, ब्राह्मण्स वे सभी ब्राह्मण थे। They were proud of their knowledge, they यानी वे या उन्हें, है ना, वर यानी थे, उन्हें था, ऐसे यूज होगा, लेकिन बहुत सारे हैं तो वर का थे होता है। प्राउड ऑफ देयर नॉलेज यानी उन्हें अपने नॉलेज पर यानी ज्ञान पर गर्व था। बहुत से लोग घमंड भी बोलते हैं, तो उन्हें हम बोल सकते हैं कि अपने नॉलेज पे बहुत ज़्यादा गर्व था, अभिमान था। They always talked about books, they यानी वे, ऑलवेज हमेशा, टॉक्ड बात करते थे, है ना, टॉक का सेकंड हम टॉक्ड बात करते थे, अबाउट यानी के बारे में, बुक्स यानी किताबों, तो हमेशा किताबों के बारे में बात करते थे। They had read all the epics and knew Sanskrit well. They यानी वे या उन्होंने, हैड रेड, बोले सर ये तो रीड लिखा हुआ है, तो बहुत से लोगों को हर बार बताया हूँ, यदि आप नए हैं तो आपको समझाना जरूरी है। रीड रीड रीड, तीनों फॉर्म रीड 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 ऐसे लिखा होता है, बट हम पढ़ते क्या, फर्स्ट फॉर्म को रीड पढ़ते हैं, सेकंड और थर्ड फॉर्म को रेड पढ़ा जाता है। रीड रेड रेड, ये ध्यान देंगे, क्यों फिर अंतर ही क्या रहेगा फिर यदि आप रीड ही पढ़ रहे हो तीनों को तो समझ कैसे आएगा भैया फर्स्ट फॉर्म और सेकंड फॉर्म के थर्ड फॉर्म, ठीक है। अब थर्ड फॉर्म कैसे समझ आएगा, क्योंकि यहाँ पे हैड लिखा हुआ है, यदि हैड या हैव के साथ है तो थर्ड फॉर्म होगा, तो यदि हैव या हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है तो ये पास्ट परफेक्ट tense है ना, दिया, दिया था, लिया था, चुका था, चुकी थी, उसे हम पास्ट परफेक्ट tense कहते हैं। यहाँ पे हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो ये रीड का थर्ड फॉर्म रेड है।
तो उन्होंने है ना पढ़ा था, ऐसे पढ़ चुके थे या पढ़ लिया था। ऑल द एपिक्स, ऑल यानी सभी, द एपिक्स, एपिक्स यानी क्या होता है, एपिक्स यानी होता है महाकाव्य, जो बड़े बड़े ग्रंथ महाकाव्यों को एपिक्स कहा जाता है। And knew Sanskrit well, and knew और जानते थे, नो का सेकंड हम न्यू, कौन सा वाला नो, के एन ओ डब्ल्यू नो, वहां पर के और डब्ल्यू वो के है ना साइलेंट होता है, यहाँ पर भी के साइलेंट है, केवल न्यू जानते थे। संस्कृत वेल यानी अच्छी तरीके से, वेल यानी अच्छा, यहाँ पे कुआं यानी भी वेल होता है, लेकिन यहाँ पे वेल यानी अच्छा। संस्कृत भी अच्छे तरीके से वो जानते थे और सभी महाकाव्यों को उन्होंने पढ़ चुके थे, तो had read. They had spend, यहाँ पर भी पास्ट परफेक्ट टेंस, हैड के साथ स्पेंड का third form spend, second third दोनों ही होता है। दे हैड स्पेंड उन्होंने बिताया था या बिता लिया था, बिता चुके थे, सब यूज कर सकते हो आप। अ मेजर पीरियड है ना, मेजर यानी होता है बड़ा या फिर प्रमुख है ना, पीरियड, पीरियड का मतलब क्या होता है, अवधि, उसे पीरियड कहते हैं। तो उन्होंने एक बड़ी अवधि, यानी अवधि मतलब समझ गए ना, समय, बहुत बड़ा समय, ऑफ देयर लाइफ अपने जीवन का, इन स्टडिंग, इन यानी में स्टडिंग यानी अध्ययन में, पढ़ाई में, एंड रीडिंग और पढ़ने में, अध्ययन और पढ़ाई में अपने जीवन का बहुत बड़ा समय उन्होंने बिता दिया था, खर्च कर दिया था, ऐसे होगा। They did not know anything about practical life, they यानी वे, did not know नहीं जानते थे, नो फर्स्ट फॉर्म है, लेकिन आप बोलेंगे सर नहीं जानते थे, पास्ट tense का यूज हो रहा है, जी हाँ है पास्ट है ना, सिंपल tense का ये सेंटेंस है, निगेटिव सेंटेंस है, लेकिन तो जब भी डिड का यूज हो, चाहे निगेटिव हो डिड नॉट या केवल डिड का यूज हो इंट्रोगेटिव का, तो हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में लिखते हैं, भले पास्ट सिंपल tense है लेकिन हमें फर्स्ट फॉर्म का use, they did not knew नहीं लिखेंगे, न्यू नहीं लिखेंगे, no. They did, they did not knew उन्हें नहीं पता था, वो नहीं जानते थे, एनीथिंग यानी कुछ भी, अबाउट यानी के बारे में, प्रैक्टिकल लाइफ व्यवहारिक जीवन के बारे में वो कुछ भी नहीं जानते थे, केवल किताबी ज्ञान उन्हें बहुत था। दे थॉट दैट उन्होंने सोचा कि, थिंक का सेकंड थॉट इसलिए सोचा बोल रहा हूँ ना, ये पे दे थिंक होता तो वे सोचते हैं, ऐसे हो जाएगा। उन्होंने सोचा कि स्टडिंग एंड लर्निंग संस्कृत यानी अध्ययन और पढ़ाई सीखना, संस्कृत यानी संस्कृत की पढ़ाई और संस्कृत को सीखना, इज एवरीथिंग इन लाइफ जीवन में सब कुछ है। उनके हिसाब से जीवन में संस्कृत को पढ़ना और, अ, उसका अध्ययन करना सब कुछ था, ठीक है, उनके हिसाब से। They were not skilled much in the other, है ना, यहाँ पे देखिए ये भी आपको नया वर्ड मिल रहा है, इसे हम बोलते हैं स्पीयर्स। हम क्या बोलते हैं, स्पीयर्स। स्पीयर्स का मतलब क्षेत्र में, ऑफ लाइफ इधर। चलिए इसका मीनिंग देखते हैं। दे यानी वे, वर यानी थे, नॉट यानी नहीं, स्किल्ड, स्किल्ड यानी वो कुशल नहीं थे, उनमें कौशल नहीं था, मच यानी ज्यादा, इन यानी में, द अदर, अदर यानी दूसरे, स्पीयर्स यानी क्षेत्रों में, ऑफ लाइफ जीवन के, इधर यानी भी, उन्हें और भी जीवन के अन्य क्षेत्रों में ज्यादा स्किल नहीं थे, यानी उन्हें ज्यादा कोई भी कुशलता प्राप्त नहीं थी, ज्यादा कौशल नहीं था उनमें, यानी और कोई क्वालिटी थी, केवल किताबी ज्ञान ही उन्हें बहुत था, बाकी और बाकी चीजों में उन्हें कुछ खास ज्ञान नहीं था, मच यानी ज्यादा। ठीक है, क्लियर है।
Once they plan to earn money, एक बार दे यानी उन्होंने या वे या उन्होंने दोनों यूज करते, प्लान, प्लान यानी योजना बनाई, टू अर्न कमाने की, मनी यानी पैसे, रुपए पैसे कमाने की, विथ यानी से, the help of their education, the help यानी मदद से, ऑफ यानी से, देयर यानी उनके या अपने, एजुकेशन, एजुकेशन शिक्षा, तो उन्होंने अपने शिक्षा की, है ना, ऑफ यानी की के भी यूज करते हैं, हेल्प मदद से, विथ यानी से, पैसे कमाने की योजना बनाई। बोले कि भाई इतना हमारे पास नॉलेज है तो इससे पैसा बनाते हैं, संस्कृत सिखाएंगे किसी को या किसी स्कूल वगैरह में जो भी है विद्यालय में हम एडमिशन ले लेंगे, मतलब टीचर बन जाएंगे, जो भी सोचा हो। तो बोले चलो एजुकेशन से थोड़ा पैसा कमाया जाए। They decided to go to a nearby village, they यानी वे या उन्होंने, डिसाइडेड फैसला किया, टू गो जाने का, टू कहाँ जाने का, किसके पास, तो टू का यूज करते हैं, अ नियर बाई यानी पास के, विलेज गांव में, पास के गांव में जाने का फैसला किया। They had to cross a river, ठीक है, दे यानी उन्हें, है ना, वे या उन्हें, had to cross, had to का यूज किया गया, हैड टू यानी करना पड़ा या करना पड़ता था, तो हम हैड टू का यूज करेंगे वहां पे। यहीं पे हैव टू या हैज टू करना पड़ता है, विल हैव टू करना पड़ेगा, ऐसे यूज किया जाता है। अब हैड टू यानी करना पड़ा, तो उन्हें नदी पार करना था, ऐसे भी यूज करेंगे, नदी पार करना था, अ रिवर, एक नदी पार करना था, क्रॉस करना था पार करना। टू रीच पहुंचने के लिए, द विलेज गांव, गांव पहुंचने के लिए नदी पार करना था। They hired a boat, दे यानी उन्होंने, हायर्ड, हायर्ड यानी क्या होता है, देखिए इसे हायर्ड पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए आई के बाद एक है ना, एक व्यंजन जो बोलते हैं english में, है ना, कॉन्सोनेंट, उसके बाद ई आता है, आई को आई पढ़ते हैं, ए को ए पढ़ते हैं, यू को यू पढ़ते हैं, ऐसे होता है। हायर्ड, आई पढ़ते हैं, हायर्ड। बोट यानी होता है नाव, तो हायर्ड करना यानी क्या होता है, किराए से लेना, सीधी सी बात है, काम पे लगाना या फिर पैसा दे के किराए पे लेना, हायर्ड बोलते हैं। उन्होंने किराए से एक नाव ली, यानी कि नाव चलाने के लिए एक आदमी को ऐसे हायर्ड करते बोलते हैं ना, काम पे रखा। All the four Brahmins were happy, सभी चारों ब्राह्मण, है ना, वर यानी थे, ऐसे ब्राह्मण बोलते हैं और ऐसे में english में ब्राह्मण ऐसे बोलते हैं। हैप्पी खुश थे, दैट की दे वर गोइंग वे जा रहे थे, वॉज या वर के साथ एनजी फॉर्म रहा था, रहे थे, तो बहुत से लोग हैं वर, वे जा रहे थे, टू अर्न कमाने के लिए, मनी पैसे, तो सब खुश थे कि वो पैसा कमाने के लिए जा रहे थे। The boatman was singing a song while rowing the boat, है ना, तो रोविंग का यूज करते हैं, रोविंग, रोविंग होगा ना, रोविंग। द बोटमैन यानी नाव वाला, मिल्कमैन दूध वाला, वैसे बोटमैन नाव वाला, वॉज सिंगिंग गा रहा था, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस वॉज ए वर के साथ, अ सॉन्ग एक गाना गा रहा था, वाइल यानी के दौरान, रोविंग द बोट, रोविंग यानी क्या होता है, रो यानी होता है खेना, है ना, बोट नाव खेने के दौरान, खेना समझ गए ना, नाव कैसे चलाना, चप्पू चलाना, उसे रोविंग कहते हैं।
अब वो गाना गा रहा था। वन ब्राह्मण, एक ब्राह्मण है ना, आस्क्ड द बोटमैन, आस्क्ड यानी पूछा, आस्क का सेकंड फॉर्म आस्क्ड पूछा, नाविक, अ, उससे नाव वाले से पूछा, have you ever been, sorry have you ever been to a school, have you, तो यू हैव एवर ऐसे होता तो हैव यदि हेल्पिंग वर्ब पहले आ गया तो ये आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस है ना, प्रश्नवाचक, देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो हैव यू एवर बीन, तो यहाँ पे यूज किया गया क्या तुम गए हो, टू कहाँ गए, स्कूल, क्या तुम स्कूल गए हो, क्या तुम कभी स्कूल गए हो, एवर यानी कभी भी, एवर का यूज करते हैं, क्या तुम कभी भी स्कूल गए हैं या गए हो, दोनों पूछ सकते हैं। नो सर, नहीं श्रीमान, said the boatman humbly, said यानी कहा, बोटमैन नाविक ने, हम्बली, हम्बली यानी क्या होता है, बहुत ही शिष्टता से, हम उर्दू में क्या बोलते हैं, आदाब से, बहुत ही आदाब से, विनम्रता पूर्वक कहा कि नहीं सर, नहीं श्रीमान, हम तो नहीं गए हैं। द ब्राह्मण सेड, ब्राह्मण ने कहा, ओ पुअर फेलो, पुअर यानी बेचारा भी होता है, गरीब भी होता है, यहाँ पे बेचारा बोल सकते हैं, अरे बेचारा आदमी, फेलो यानी आदमी को फेलो कहते हैं, अरे बेचारा आदमी। You have wasted one fourth of your life, you have wasted, तो हैव के साथ वेस्ट का थर्ड फॉर्म वेस्टेड, सेकंड भी है थर्ड भी यही है। वेस्ट यानी बर्बाद करना, तो बर्बाद कर दिया है क्योंकि हैव के साथ है, प्रेजेंट परफेक्ट है, दिया है, लिया है, चुका है, चुकी है। यू हैव वेस्टेड, तुमने बर्बाद कर दिया है, one fourth of your life, तुम्हारे जीवन का वन फोर्थ यानी एक चौथाई को वन फोर्थ कहते हैं। मान लीजिए वन है, है ना, तो उसका समझ लीजिए इसको एक चौथाई बोलेंगे, है ना, एक चौथाई भाग को तुमने बर्बाद कर दिया अपना। Now the second Brahmin bragged of his knowledge, अब दूसरा ब्राह्मण है ना, ब्रैग्ड, ब्रैग्ड यानी क्या होता है, हम बोलते हैं ना बड़ाई मारना, शेकी बघारना, डींगे हाँकना, उसे ब्रैग्ड कहते हैं। अब दूसरे ब्राह्मण ने सेखी बघारना शुरू किया, बड़ाई मारना शुरू कर दिया, ऑफ यानी कहा, हिज नॉलेज अपनी जानकारी का यानी अपनी ज्ञान का, तो नॉलेज के साइलेंट होता है यहाँ पे, नॉलेज डी भी साइलेंट होता है, नॉलेज नहीं होगा, नॉलेज तो अपने ज्ञान का, लेकिन लिखते हैं ना, लेकिन पढ़ते नहीं है। के एन यदि एक साथ है, ज़्यादातर देखें के साइलेंट होता है, जैसे नो हो गया, नॉलेज हो गया, नी हो गया, नाइफ हो गया, बहुत सारा चीज होता है, knock knock. And asked the boatman, अब वो अपनी बड़ाई मारने लगा और उसने नाविक से पूछा, नाव चलाने वाले से, हैव यू रेड संस्कृत, यहां पर भी रेड बोल रहा हूं क्यों, क्योंकि हैव का यूज किया गया, तो क्या तुमने संस्कृत पढ़ा है, ऐसे यहां पे यदि ऐसे होता यू हैव, यदि यू के बाद सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब आता यू हैव रेड संस्कृत, तुमने संस्कृत पढ़ी है, क्वेश्चन मार्क करके फुल स्टॉप लग जाता है ना, अफर्मेटिव सेंटेंस बन जाता, हाँ तुमने, तुमने पुस्तक पढ़ी है, ऐसे बता रहे, you have read, sorry you have read English, तुमने english पढ़ी है। लेकिन अब हेल्पिंग वर्ब को यदि पहले ले आए तो एक क्वेश्चन मार्क बन जाता है, interrogative, have you read Sanskrit, क्या तुमने संस्कृत पढ़ी है, ऐसे, ठीक है, और क्या तुमने संस्कृत पढ़ा है, नो सर, नहीं श्रीमान, I have never read Sanskrit, यहां पर भी रेड बोल रहा हूं क्योंकि हैव नेवर यानी कभी नहीं, नो नहीं, नॉट नहीं, नेवर यानी कभी नहीं, मैंने संस्कृत कभी नहीं पढ़ी है।
ये भी प्रेजेंट परफेक्ट tense लेकिन निगेटिव सेंटेंस है, नेवर यूज किया गया। The boatman said politely, नाव नाव वाले ने सेड यानी कहा, से का सेकंड सेड, पोलाइटली यानी तो वही विनम्रतापूर्वक, शिष्टतापूर्वक, नम्रता से, आदाब से कहा, नहीं महोदय मैंने संस्कृत कभी नहीं पढ़ी है। The Brahmin said with pride, ब्राह्मण ने सेड कहा, विद प्राइड यानी बोलते ना घमंड के साथ, अभिमान के साथ कहा। Then तब, you have wasted, फिर वही है प्रेजेंट परफेक्ट tense, दिया है, लिया है, चुका है, तुमने बर्बाद कर दिया है। हाफ और your, half of your life, half यहां पर भी एल साइलेंट है ना, हाफ नहीं पढ़ेंगे, half silent letter L, of your life, अपने जीवन का नहीं मतलब आधा जीवन बर्बाद कर दिया, हाफ ऑफ योर लाइफ, अपना आधा जीवन बर्बाद कर दिया। एक ने कहा एक चौथाई बर्बाद कर दिया, एक बोल रहा है तुम्हारा इतना जीवन है तो ये आधा पूरा बर्बाद कर दिया तुमने, आधा ही बचा है। संस्कृत नहीं सीखा, क्या सीखा, आधा जीवन बर्बाद है। ठीक है, अभी भी जो, अ, स्टोरी देख रहे हैं तो इसमें ना संस्कृत की बुराई की जा रही है, ना ही ब्राह्मणों की बुराई की जा रही है। तो स्टोरी में केवल आप स्टोरी की तरह लीजिए, क्योंकि जैसे बताते हैं ना कि व्यक्ति ही बुरा होता है, कोई धर्म, कोई इंसान, कोई जाति बुरी नहीं होती, कोई भी व्यक्ति बुरा हो सकता है, ब्राह्मण हो, कोई भी अल-, अलग कास्ट का हो, है ना, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, कोई भी हो सकता है, किसी भी धर्म का हो सकता है, तो इंसान बुरे हो सकते हैं। तो यहाँ पे इंसान के बारे में बात की जा रही है, ना कि इस ब्राह्मण जाति के बारे में। तो ये चीज़ ध्यान देंगे, बहुत से लोग तुरंत कमेंट करना शुरू करते, गुस्सा होना शुरू हो जाता है, इसलिए मैंने क्लियर कर रहा है। और स्टोरी को स्टोरी की तरह लीजिए, क्योंकि बहुत सारी स्टोरी में कभी मुस्लिमों के बारे में आता है, कभी किसी पंजाबी का मजाक उड़ा दिया जाता है, स्टोरी तो रहती है, तो उसको कभी सीरियसली ना लिया करें, उससे ज्ञान लिया करें। ठीक है, तो ब्राह्मण ने अभिमान के साथ कहा, देन यू हैव वेस्टेड, अपना आधा जीवन बर्बाद कर दिया तुमने। एक ने कहा एक चौथा, एक ने कहा आधा जीवन बर्बाद कर दिया जब तुमने स्कूल नहीं गए हो, संस्कृत नहीं पढ़े हो, बेकार तुम्हारा जीवन। The third Brahmin was enjoying the talk, the third, तो तीसरे ब्राह्मण वॉज एंजॉइंग, मजे कर रहा था, आनंद ले रहा था। पास्ट कंटिन्यूअस वॉज के साथ एंजॉय ने मजे लेना, आनंद करना, एंजॉइंग मजे ले रहा था। द टॉक यानी बात, यहाँ पर भी एल साइलेंट है, टॉक नहीं होगा, टॉक, जैसे यहाँ पे हाल्फ नहीं था, हाफ था, वैसे यहाँ टॉक नहीं टॉक होगा। तो बातों का मजे ले रहा था। He said, उसने कहा, बोटमैन, नाव वाले, you have not studied Sanskrit, study का थर्ड फॉर्म स्टडीड, तो वाई हट के आईडी लग जाता है, यहाँ पर भी हैव का यूज किया गया तो फिर स्टडी थर्ड फॉर्म है, सेकंड थर्ड दोनों ही होता है, नॉट निगेटिव सेंटेंस। ये भी आपका हो गया हैव है प्रेजेंट परफेक्ट tense का negative sentence. You have not studied Sanskrit, तुमने संस्कृत नहीं पढ़ी है। You have not gone to school, यहां पर भी देखिए go went gone, third person gone, go went gone, फिर हैव के साथ है not negative sentence, present perfect, perfect tense का negative sentence. You have not gone to school, तुम स्कूल नहीं गए हो। देखिए मैं वही बोल रहा हूँ ना, गए हो, गए हो, पढ़े हो, लिखे हो, ऐसे यूज कर रहा हूं। तुम स्कूल नहीं, संस्कृत नहीं, संस्कृत का अध्ययन नहीं किया है, तुम स्कूल नहीं गए हो। नाउ अब टेल मी, मुझे बताओ, have you read all the epics, have you read, फिर वही रीड का रेड पढ़ रहा हूं क्योंकि हैव का, तो हैव यू रेड, क्या तुमने पढ़ा है द एपिक्स, एपिक्स यानी पता ना एपिक्स, क्या इपिक्स ऐसे बोलेंगे, आप बोल सकते हो उसको एपिक भी बोल, इपिक बोल सकते हो, तो वहाँ पे एपिक्स ऐसे बोलेंगे। क्या तुमने महाकाव्य पढ़े हो? तीसरा ब्राह्मण ने पूछा। अब इसका मूड खराब हो गया होगा, देखिए अब एंडिंग बहुत अच्छी है, बस एंडिंग आ गई समझ लीजिए। तीसरा ने पूछा क्या तुमने महाकाव्य पढ़ा है? द बोटमैन वॉज सरप्राइज्ड, तो नाव वाला वॉज यानी था, क्या हो गया, सरप्राइज्ड, हैरान था। टू हियर यानी सुनकर, देम यानी उन्हें, टॉक लाइक दिस इस प्रकार की बात करते हुए, ऐसे बोलते हुए वो हैरान था सुनकर, किस प्रकार की बात कर रहे हैं लोग। ही सेड, उसने कहा, सर श्रीमान, how is one expected to study the epics. How is one यानी कोई कैसे, है ना, एक्सपेक्टेड अपेक्षा कर सकता है, टू स्टडी अध्ययन करने का, द एपिक्स यानी महाकाव्य का। बोले भाई कि किसी से महाकाव्य के अध्ययन करने की अपेक्षा कोई कैसे की जा सकती है, कैसे कर सकते हो कि कोई भी महाकाव्य पढ़ ले। भाई हो सकता है कोई ब्राह्मण ही है, जैसे हम ही ब्राह्मण है, है ना, तो भाई मैं, मैं पढ़ा हूँ रामायण गीता ये सब पढ़ा हूँ, लेकिन आप बोलोगे सभी महाकाव्य क्या मैंने पढ़ा है? ठीक है मैं भगवान को मानता हूँ, क्या मैंने सभी वेद पुराण पढ़े? नहीं, मैंने नहीं पढ़ा है, सीधी सी बात है। तो ये भी सोचा ये क्या बात हुई कि किसी से भी आप पूछ रहे हो कि महाकाव्य पढ़े हो क्या? वैसे भी मैं नाव वाला हूँ, ऐसे नहीं कि नाव वाले नहीं पढ़ सकते, बट मेरा काम तो नाव चलाने का है, ये सब पढ़ने का आपका मुझसे कैसे पूछ रहे हो आप? इसने कहा व्हेन ही इज इलिटरेट, देखिए बोल रहे हैं ना, व्हेन जब, है ना, जबकि क्या है, ही इज वह है, इलिटरेट यानी होता है निरक्षर, अज्ञानी। यही बोल रहा भाई मैं तो अनपढ़ हूँ, है ना, बिना लिखा पढ़ा नहीं हूँ, अशिक्षित हूँ, तो आप इससे कैसे अपेक्षा कर सकते हो महाकाव्य पढ़ने की? ये भी हैरान हो गया। ओह अरे व्हाट अ सरप्राइज, यानी क्या हैरानगी है, कितनी हैरानगी की बात है। You have not read the epics, तुमने महाकाव्य नहीं पढ़ा है। हाउ विल यू, नहीं पढ़ी है। How will you pass your life, how यानी कैसे, विल गागी गे फ्यूचर tense, यू यानी तुम, तो विल पहले आ गया तो ये इंट्रोगेटिव प्रश्नवाचक बन गया। हाउ विल यू पास, तुम कैसे बिताओगे, योर लाइफ यानी अपना जीवन, तुम अपना जीवन कैसे बिता पाओगे। यू हैव वेस्टेड, है ना, तुमने बर्बाद कर दिया है, three fourth of your life, three fourth, अब थ्री फोर्थ है ना मेरे ख्याल से ऐसे एक दो तीन, यानी ये थ्री फोर्थ हो गया, एक ही बचा हुआ है। बोले तुमने तीन चौथाई अपना जीवन बर्बाद कर दिया। इसमें कोई गलती हो तो बता देना, मैं गणित उतनी अच्छी नहीं मेरी, बट मेरे को ऐसा लगता है जो भी हो, तीन चौथाई समझ गया ना। बोले कि तीन चौथाई समय बर्बाद कर दिया है। अब ये बेचारा परेशान, एक बोलता है आधा जीवन बर्बाद कर दिया, एक बोलता है एक तिहाई बर्बाद कर दिया, एक बोल रहा है कि है ना तुमने पूरा तीन चौथाई बर्बाद कर दिया है। अब इसने जो बात, बात बोली सुनिए, बहुत ही बेहतरीन है। The boatman was feeling humiliated, तो नाव वाला वॉज यानी था, फीलिंग तो कर रहा था, फीलिंग यानी महसूस, महसूस कर रहा था। ह्यूमिलेटेड का मतलब क्या होता है, हम बोलते हैं ना ऐसे नॉर्मली क्या होता है, बेइज्जती बोल देते हैं, अपमानित हिंदी में। तो वो अपमानित महसूस कर रहा था। बेआबरू ऐसे कुछ होता है क्या? अपमानित महसूस कर रहा था। सडनली अचानक से ही सॉ, उसने देखा, सी सॉ सीन, तो हम सेकंड हम सॉ का यूज करेंगे। अचानक से उसने देखा अ होल, एक छेद को, इन यानी में, द बोट, नाव में एक छेद को देखा, and water seeping through it, और पानी, है ना, सीपिंग क्या हो रहा था, सीपिंग यानी रिस रहा था, रिसना, है ना, थ्रू इट इसमें से, थ्रू यानी में से, इट यानी इसमें, इसमें से रिस रहा था। उसने देखा भाई अरे ये तो क्या हो रहा है, तो उसने पानी इसमें रिस रहा था। ही आस्क्ड द ब्राह्मण्स, उसने पूछा, द ब्राह्मण्स ब्राह्मणों से पूछा, do you know swimming sir, do you know, क्या आप जानते हो। present simple tense का इंटरोगेटिव सेंटेंस है जहां पे डू या डस का यूज होता है, लेकिन you subject है तो यू के साथ डू का यूज होता है ना, आई you we दे सबके साथ डू का यूज होता है, he she it third person singular में डस का यूज होता है। डू you know, क्या आप जानते हैं स्विमिंग यानी तैरना, सर महोदय श्रीमान क्या आप तैरना जानते हैं? आप देखिए यहाँ पे मजा आ गया। नो नहीं, सेड ऑल द ब्राह्मण, सभी ब्राह्मण ने कहा नहीं हम तो तैरना नहीं जानते। अब इसने जब क्या बात बोली, देखिए मजे ले लिए इसने। Then you have wasted the whole of your life, तब तुमने, है ना, यू हैव वेस्टेड, आपने बर्बाद कर दिया है, द होल, डब्ल्यू साइलेंट है केवल होल, ये होल यानी छेद था यहाँ पे, आ गया आ गया, ये, ये होल, ये होल यानी होता है छेद, ये भी होल पड़ते हैं लेकिन डब्ल्यू साइलेंट, ये होल यानी पूरा, होल फैमिली पूरा परिवार, होल वर्ल्ड पूरी दुनिया, होल यूनिवर्स पूरे ब्रह्मांड, तो उसे होल कहते हैं। होल स्टोरी पूरी कहानी, तो होल, ये होल अलग है, होल अलग है। ऑफ योर लाइफ, तो ये बोला मजे लेते हुए, बोले कि अरे तुम, तुम्हें तैरना नहीं आता, तब तो तुमने पूरी अपनी जिंदगी बर्बाद कर दी है। आवर बोट इज सिंकिंग, हमारी नाव डूब रही है। सिंक यानी डूबना, ING form is M R के साथ, आईएनजी फॉर्म तो रहा है रही, present perfect, sorry present continuous tense, और वॉज या वर के साथ था तो पास्ट कंटिन्यूअस, रहा था रही थी, यहाँ पे रहा है रही है। हमारी नाव डूब रही है। वाटर हैज फिल्ड, पानी भर गया है, हैव या हैज के साथ वो आपका थर्ड फॉर्म, फिल यानी भरना, फिल्ड यानी सेकंड फॉर्म है ना, तो वाटर थर्ड पर्सन मानते हैं मतलब अदर में, तो वहां पे हैज का यूज किया जाता है। वाटर हैज फिल्ड, पानी भर गया है या भर चुका है। इन द लोअर पार्ट, निचले हिस्से पर, ऑफ our boat, हमारे नाव के निचले हिस्से पर पानी भर गया है या पानी भर चुका है। यू हैव टू जंप, अब देखिए हैव टू, मैंने हैड टू का बताया ना करना था, हैव टू यानी करना है। यू हैव टू जंप, तुम्हें कूदना है, आउट यानी बाहर, ऑफ द बोट, तुम्हें नाव के बाहर कूदना है, कुछ करना है तो हम हैव टू का यूज करते हैं, कुछ करना पड़ेगा तो विल यू हैव टू ऐसे यूज करेंगे, सॉरी विल हैव टू का यूज करेंगे। सेड द बोटमैन, नाविक ने कहा, नाव वाले ने कहा, आप तो तुम्हें एंड जम्प्ड और कूदा, आउट यानी बाहर, जम्प्ड आउट यानी बाहर कूद गया, टू स्विम तैरने के लिए, टू सेव his life अपने जीवन बचाने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए तैरने के लिए नाव से बाहर कूद गया। ऑल द फोर ब्राह्मण, सभी चारों ब्राह्मण, ड्राउन, ड्राउन यानी हो गया डूबना, ड्राउन डूब गए, सेकंड फॉर्म। एज क्योंकि, एज यानी जब के रूप में, क्योंकि बहुत सारी, एज क्योंकि they did not know swimming, they did not know, know first form क्योंकि did not use किया गया, they did not know swimming, उन्हें तैरना नहीं आता था, उन्हें तैरना नहीं आता था। आप बोलेंगे सर did not का यूज किया तो स्विम का यूज क्यों नहीं? भाई यहाँ पे हम इसे, इसे हम वर्ब मान रहे हैं, ठीक है, स्विमिंग को हम केवल तैरना ऐसे नाउन के रूप में यूज कर रहे हैं। तो they did not know swimming, उन्हें तैरना नहीं आता था। देखिए कितनी बढ़िया इसे सीख भी मिलती है हमें, मोरल भी मिलती है। मोरल यहाँ पे दिया नहीं है लेकिन आपको मोरल बता रहा हूँ कि जैसे कि ये किसी की भी बात हो सकती है ना, यहाँ पे तो एग्जाम्पल में ब्राह्मण दिया है कि केवल उन्हें लगता था कि हम संस्कृत सीख चुके हैं, हम महाकाव्य हमें पता है, तो हम सबसे बड़े ज्ञानी हैं दुनिया के, हमसे बड़ा ज्ञानी कोई नहीं है। ये झूठा गर्व। और एक्चुअल में जो ज्ञानी होते हैं, जो एक्चुअल में जो ब्राह्मण है, जो महापुरुष जो है ना, सच में जिसे कहा जाना चाहिए, जो साधु संत है, जो ज्ञानी होते हैं, वो बखान नहीं करते, चुपचाप रहते हैं, केवल है ना प्रवचन देंगे, अच्छी अच्छी बातें नहीं बताएंगे, मुझे इतना आता है क्या आता है, सब कंठ सब याद रहता है उन्हें। वो एक्चुअल में ब्राह्मण, एक्चुअल में वो है ना गुरु है, और जो भी आप गुरु मानते हैं किसी भी धर्म में, ब्राह्मण नहीं अलग अलग धर्म में जो भी ज्ञानी संत महात्मा है, तो जिन्हें आता वो तो भाई अपनी है ना बड़ाई नहीं मारते, सेखी नहीं मारते। इन्हें बहुत गर्व था क्योंकि हमें संस्कृत आती है, महाकाव्य आता है, बड़े बड़े ग्रंथ याद है। तो इन्होंने हर बार पूछते थे, अरे तुम्हें ना नहीं आता संस्कृत, स्कूल गए हो नहीं गए हो, ओ, एक तिहाई बर्बाद कर। बोले तुम्हें संस्कृत आती है, अरे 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 आधा बर्बाद कर दिया। एक बोले महाकाव्य पढ़ने आता है, बोले कि नहीं महाकाव्य पढ़ने तो नहीं आता। अरे अरे पूरा तीन चौथाई अपना जीवन बर्बाद कर दिया यार, क्या काम किया तुम, कोई मतलब का नहीं है। तो बोला भाई आ, मैं अज्ञानी हूँ है ना, निरक्षर हूँ, मुझे पढ़ना नहीं आता, आप बोल रहे हो महाकाव्य पढ़ लो। बोले हाँ तुम्हारा पूरा जीवन बर्बाद है, मतलब एक तीन चौथाई जीवन बर्बाद है। फिर नाव में छेद को देखा, नाविक ने कहा, नाव चला, नाव वाले ने, अरे पंडित जी क्या आप लोग को है ना, ब्राह्मण क्या आप लोग को तैरना आता है? बोले कि नहीं हमें तो नहीं आता। बोले ओहो तब तो पूरा जीवन बर्बाद है आप लोग का, तैरना नहीं आता, आप कैसे तैर पाओगे, आपका जीवन बर्बाद हो गया, पूरा डूब जाओगे, मर जाओगे। ये अपना इसे तैरना आता था, कूद के तैर के निकल गया और वो चारों डूब के मर गए वहां पे। क्योंकि इसीलिए कहा गया भाई किसी के भी जो कला है, उनमें जो क्वालिटीज़ है, है ना, उसे कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए। आप कितने भी बड़े ज्ञानी हो, लेकिन इस समय वो आपका ज्ञान कुछ काम आया क्या? आपका जो महाकाव्य, आपके जो ज्ञान कुछ काम आया? कुछ भी काम नहीं आया। काम आया जो, जो उसे प्रैक्टिकल लाइफ में जो अपना जिया था, कौन? नाविक, वो तैरता था। आप बुक में बस पढ़ोगे किताबी ज्ञान कि ऐसे तैरना है, वैसे तैरना है, हाथ को ऐसे करना, पैर को ऐसे करना, ठीक है, जब तक आप एक्चुअल में व्यवहारिक जीवन में तैर के नहीं देखोगे आप नहीं सीख पाओगे। कार ड्राइविंग जितना वीडियो देख लो आप, दुनिया भर का गेम खेल लो, जब आप कार निकालोगे ना बाहर तब आपको पता चलेगा भैया वहाँ पे गेम जैसे वापस ठोकने के बाद वापस रीस्टार्ट नहीं होता है, गया कार भी अपन भी नहीं पड़ सकते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, हमको जब कार जब भीड़ में फंसती है तब पता चलता है वो हो भैया जब तक दो चार बार चलाऊंगा नहीं तब तक डर हटने वाला नहीं है वीडियो गेम में, और उसमें तो मज़ा आ रहा था। वैसे ही लाइफ में होता है प्रैक्टिकल जो कि जैसे कि इसका आपने टाइटल ही देखा है, है ना, क्या देखा है कि बुक नॉलेज है वर्सेस प्रैक्टिकल नॉलेज। तो किताबी ज्ञान के विरुद्ध व्यवहारिक ज्ञान, तो दोनों में अंतर यही बताया गया है कि उन्हें केवल किताबी ज्ञान था, किताबी कीड़े थे, किताब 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 बस। लेकिन एक्चुअल में लाइफ में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसके बारे में आपको जानना चाहिए। तो गुरुकुल हो गया या फिर और भी स्कूल वगैरह में और भी फैमिली में परिवार में सबको अलग अलग स्किल सिखाते हैं। किसी को तैरना, किसी को जूते बनाना सिखा रहे हैं ना। कोई सोचता है जूते बनाने वाला है, ओ हो हो ये तो है ना इस कास्ट का है, वो कास्ट का छोटा है, ये है, नहीं, कभी नहीं। उसकी स्किल अलग है, आप नहीं बना पाओगे उसके ऐसे जूते। कभी भी अर्निंग से किसी की स्किल की तुलना नहीं करनी चाहिए कि अरे इससे वो कम कमाता है तो इसकी स्किल अच्छी नहीं है। अरे भैया आजकल आप लोग टिकटॉक में, यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में देख लो, ऐसे फालतू फालतू की वीडियो बनाने वाले की अर्निंग करोड़पति है। हमारे ऐसे जो टीचर पढ़ा रहे हैं पैसा तो आने के नाम ही नहीं लेता है। सब्सक्राइबर कोई देखते होंगे बोलेंगे बहुत कमाते हैं सर, लेकिन नहीं है, नॉलेज वाले का कोई पैसा नहीं है। जो फालतू का वीडियो बना रहे, वल्गर वीडियो बना रहे हैं, फालतू फालतू के कंटेंट बहुत वीडियो है, तो क्या आप क्या बोलोगे, ओह उनका स्किल सर से ज़्यादा है, वो लोग बहुत स्किलफुल हैं क्योंकि ज़्यादा पैसा कमाते नहीं। पैसे से कभी भी किसी की स्किल की तुलना मत कीजिए, सबकी अलग अलग क्वालिटी होती है। आप में कुछ क्वालिटी है, कोई अच्छी पेंटिंग करता है, है ना, किसी में कुछ ना कुछ तो क्वालिटीज़ रहती है। कोई अच्छा मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं, कोई बढ़िया सेविंग वगैरह कर सकता है, मतलब सैलून का जो काम होता है, सैलून का काम होता है वो कर सकता है, सैलून ऐसे बोलते हैं ना। और बहुत से बहुत से लोग खाना अच्छा बनाने आता है। तो आप कभी भी अर्निंग से मत डिसाइड कीजिए कि मेरी स्किल कम है, सबकी अलग अलग, कोई होशियार है पढ़ने में, कोई खेल में अच्छा है। तो ये नहीं कि भाई सचिन को बोलोगे आप गाना गाओ अरिजीत सिंह जैसा, ओहो आप तो गाना नहीं गा पा रहे हो, आपकी स्किल अच्छी नहीं है सर, आप तो मज़ेदार नहीं हो, बेकार आदमी हो, आपका जीवन बर्बाद है। तो क्या बर्बाद है सचिन तेंदुलकर का जीवन? और वही सचिन बोल देगा अरिजीत सिंह को क्रिकेट खेल के बताओ मेरे ऐसे, बोलेगा नहीं मुझे तो नहीं आता, आपको ऐसा नहीं खेल पाऊंगा मैं, तो ब्रेटली को देख के भाग जाऊंगा मैं। तो बोलेंगे ओहो अरिजीत सिंह तुम्हारा जीवन तो बर्बाद है, तुम तो भाई तुम्हें क्रिकेट खेलना नहीं आता। तो कभी भी आपको जो काम आता है उससे कंपेयर मत करो कि सबको यही काम आना चाहिए वही सबसे श्रेष्ठ है। सबको है ना, सबकी अलग अलग स्किल होती है, सबकी अलग अलग क्वालिटी होती है। आप में जो स्किल है, क्वालिटी है, उस पर आप बने रहिए, आगे बढ़ते रहिए, आप जरूर सक्सेसफुल होंगे और आपकी स्किल ही आपको बचाएगी भैया। वो नाविक संस्कृत पढ़ता, तैरना नहीं आता तो क्या बचता क्या नहीं बचता, वो अपना तैरना सीखा था इसलिए उसकी जान बच गई भाई। तो ऐसे है, सब जगह अलग अलग जो उसकी है ना क्वालिटीज़ है, जो स्किल है वो काम आते हैं। तो कभी किसी की है ना स्किल को छोटा नहीं समझ, क्योंकि ये लोग उसे छोटा दिखा रहे थे, बार बार छोटा दिखा रहे थे, हमें ये आता है तुम्हें ये नहीं आता, तुम्हारा जीवन बर्बाद है, जीवन बर्बाद है। और आखिर जीवन तो उन्हीं का बर्बाद हो गया है, तो बच गया भैया अपना तीन चौथाई लाइफ लेके। तो भाई ये थी आज की स्टोरी, ये थी मोरल। थोड़ी सी लंबी हो जाती मोरल क्योंकि टीचर हूँ और टीचर का काम है कि शिक्षा देना, और लास्ट में वही करता हूँ मैं। आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। पीडीएफ मैंने सेंड किया है, इसका भी पीडीएफ सेंड कर दूंगा ताकि आप लोग ट्रांसलेट करके देखिए। स्टोरी पसंद आई हो, समझाने का तरीका पसंद आता हो, प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। बहुत से लोग पूछते हैं सर इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम में vishnu atp सर्च कर लेंगे पेज, वहाँ ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे फ्री में सब पीडीएफ मिल जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।